हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी या जो अर्निंग हो रही है उसका टेन परसेंट गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम eleventh class physics chapter number ten mechanical properties of fluids का टॉपिक पढ़ेंगे, surface tension. इस टॉपिक को मैं बहुत ही अच्छे से बहुत ही ईजी वे में एक्सप्लेन करने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक? आज का हमारा टॉपिक है surface tension. तो देखो, आप लोगों ने देखा होगा कि अगर हमारे ऊपर हम पानी हमारी बॉडी पर गिरता है तो पानी हमें गीला कर देता है, पानी हमें गीला कर देता है, पानी हमें तो गीला कर देता है, लेकिन वही पानी जब डक पर गिरता है तो डक को गीला नहीं करता। कि अगर कोई डक है वो पानी के अंदर गया और पानी से बाहर भी निकल गया तो वो गीला नहीं रहता है, गीला कर देता है, गीला नहीं करता। इसका मतलब क्या है? इसका सीधा सा मतलब ये है कि जो वाटर ड्रॉप्स है वो वाटर ड्रॉप्स हमारी बॉडी पर चिपक जाती है। वाटर ड्रॉप्स हमारी बॉडी पर चिपक जाती है, वाटर ड्रॉप्स हमारी बॉडी पर चिपक गई, इसका मतलब हमें, हमने कहा कि उसने हमें गीला कर दिया। लेकिन वही वाटर ड्रॉप्स डक के बॉडी पर नहीं चिपकती, वही वाटर ड्रॉप्स डक के बॉडी पर नहीं चिपकती, उसकी बॉडी पर नहीं चिपकती, इसलिए हम कहते हैं कि डक गीला नहीं हुआ। इसी टाइप से अगर हम मर्क्यूरी की बात करें तो जो मर्क्यूरी है वो ग्लास पर चिपकता नहीं है, मतलब मर्क्यूरी ग्लास को गीला नहीं कर पाता। जबकि जो वाटर के ड्रॉप्स है, वाटर के ड्रॉप्स ग्लास पर चिपक जाती है, मतलब वो ग्लास को गीला कर देती है। फिर इसी के साथ हमने ये भी देखा है कि अगर कोई कॉटन का बत्ती है, कोई कॉटन की बत्ती है जो हम पहले दिए वगैरह में जो यूज़ करते हैं, तो दिए में कॉटन की बत्ती में वो जो ऑयल है वो मन से ऊपर चढ़ जाता है। कि कोई कॉटन की बत्ती है उसके अंदर, उसको अगर हमने ऑयल के अंदर रखा है तो वो कॉटन की बत्ती में ऑयल मन से यहाँ पर ऊपर चढ़ जाता है। हमने कोई फोर्स लगाया क्या? उसको हमने बोला क्या भाई तू ऊपर चढ़? हमने कोई फोर्स नहीं लगाया, बल्कि यहाँ तो एक नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। नीचे तो क्या लग रहा है? Gravitational force. तो नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, उसके बावजूद, उसके बावजूद जो ऑयल है वो कॉटन की बत्ती में ऊपर चढ़ जाता है। तो ऐसा क्यों हुआ? फिर उसके बाद एक क्वेश्चन ये भी है कि जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स में भी जो वाटर है वो ज़मीन से उसके ऊपर की लीव्स तक पहुंच जाता है। तो कैसे पहुंचता है वाटर, ऊपर कैसे गया, क्यों गया? ठीक है। फिर उसके साथ अगर हमारे पास एक पेंट ब्रश है, पेंट करने के लिए जो दीवारों को हम जिससे पेंट करते हैं, पेंट करने के लिए जो ब्रश है, तो ब्रश जब सूखा होता है तो उसकी जितने भी वो ब्रश के पार्टिकल्स होते हैं, क्या बोलते हैं उसे, उसके जो पार्टिकल्स होते हैं या उसके जो रेशेज होते हैं, रेशेज एक दूसरे से अलग अलग होते हैं, चिपके हुए रहते हैं क्या नहीं। लेकिन अगर उसी ब्रश को हम गीला कर दें या यूँ कहें कि उस ब्रश को अगर हमने पानी के अंदर रखा है, तो अगर एक पानी का बाल्टी है और बाल्टी के अंदर अगर उस ब्रश को रखा है, तो बाल्टी के अंदर अगर वो ब्रश है, उस पानी के अंदर ब्रश है, तो भी उसके रेशेज अलग अलग होते हैं। उसके रेशेज कैसे होते हैं? अलग अलग। लेकिन जैसे ही बाल्टी से बाहर निकला निकालेंगे, पानी की बाल्टी से जैसे ही बाहर निकालेंगे, पेंट की बाल्टी से उसको जैसे ही बाहर निकालेंगे, तो उसके सभी रेशेज यूँ चिपक जाते हैं और वो एक फाइन टिप बना लेते हैं कि पहले तो सब रेशेज अलग अलग थे, जब सूखा था तब रेशेज अलग अलग थे, जब पानी के अंदर डूबा हुआ था तब भी रेशेज सब अलग अलग थे, लेकिन जैसे ही पानी से बाहर निकाला तो अब वो गीला है और पानी से बाहर आ गया है, तो उसके सभी रेशेज इस टाइप से चिपक जाते हैं और फाइन टिप कॉर्नर पर फाइन टिप बना लेते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो इन सभी क्वेश्चन और एक क्वेश्चन और कि जो वाटर ड्रॉप्स है और ऑयल की ड्रॉप्स है वो कभी मिक्स नहीं होती, तो ये सभी चीज़ें क्यों होती है? ये सभी चीज़ें इसलिए होती है कि जो हमारा वाटर है या कोई भी लिक्विड है, कोई भी अगर लिक्विड है तो लिक्विड का कोई फिक्स शेप तो होता नहीं है। लिक्विड का कोई फिक्स शेप होता है क्या नहीं होता? हम उसको जिस भी बर्तन में डालते हैं, जिस भी कंटेनर में डालते हैं, वो उस कंटेनर का शेप ले लेता है। तो सपोज़ करो इस कंटेनर में मैंने कोई लिक्विड डाला तो उस लिक्विड का ये शेप हो जाएगा, ठीक है। तो अब इस लिक्विड में कोई फिक्स शेप तो होता नहीं है, लेकिन उसका फिक्स वॉल्यूम होता है। लिक्विड का कोई फिक्स शेप होता है क्या नहीं, लेकिन उसका कुछ फिक्स वॉल्यूम होता है। तो वॉल्यूम तो फिक्स है। अब यहाँ पर ये सर इतना जो लिक्विड का पोर्शन है, ये वाला जो सरफेस है, ये तो इनक्लोज्ड है कंटेनर में, लेकिन ये इसका ओपन सरफेस है। लिक्विड का ये वाला जो सरफेस है ये ओपन सरफेस है। तो लिक्विड का ये जो ओपन सरफेस है इसमें एक एडिशनल एनर्जी होती है। इसमें क्या होती है, इस ओपन सरफेस में एक एडिशनल एनर्जी होती है और उस एडिशनल एनर्जी की वजह से ही ये सब इतने सारे फिनोमेनास रिप्रेजेंट करता है। और इस एडिशनल एनर्जी को ही हमने क्या कहा है, Surface tension, या ये सब फिनोमेनास को ही हमने क्या कहा है, Surface tension. तो नेक्स्ट आने वाले जो टॉपिक्स है उसी में, उसमें हम Surface tension के बारे में ही डिटेल में पढ़ेंगे कि ये क्या है, किस टाइप से वर्क करता है, और उसी के बेसिस पर हमने जितने भी इसके पहले फिनोमेनास के एक्सप्लेन किया कि पानी हमको गीला कर देता है, और डक को नहीं गीला करता, और जो बत्ती होती है कॉटन की उसमें वाटर या ऑयल ऊपर चढ़ जाता है। तो ये सब चीज़ें कैसे होती है उन सभी चीज़ों को हम Surface Tension के बेसिस पर एक्सप्लेन करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे ये Surface Tension की। इसके बाद एक और वीडियो आएगी, उसमें Surface Tension को हम डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम NCERT के अकॉर्डिंग चल रहे हैं कि NCERT में पहले तो ये Surface Tension दिया है, फिर उसके बाद सरफेस एनर्जी दी है, और उसके बाद एक और टॉपिक दिया है surface energy and surface tension. तो इस वाले टॉपिक में हमने Surface Tension की बात कर ली। अगले वाले टॉपिक में हम सरफेस एनर्जी की बात करेंगे और उसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें हम बात करेंगे surface energy and surface tension, जैसा कि NCERT बुक में सीक्वेंस में दिया है, उस सीक्वेंस में मैं वीडियो अपलोड करूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर पसंद ना आई हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट, और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई सजेशन हो तो भी कमेंट कर सकते हैं। बाय।